नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको हर्निया के दर्द और उससे जुड़ी कुछ अन्य समस्याओं से निजात पाने के लिए कुछ घरेलू तरीकों के बारे में बताएंगे। जब पेट का हिस्सा डायफ्राम के जरिए हमारी छाती के गुहा तक पहुंच जाता है तो इसे हर्निया कहते हैं। डायफ्राम मांसपेशियों की ऐसी शीट होती है जो हमारी छाती को पेट से अलग रखती है। आमतौर पर हर्निया 50 या उससे ज़्यादा उम्र वाले लोगों में बहुत ही आम होता है। इसके लक्षणों में मुख्यतः सीने में जलन, सीने में दर्द, निगलने में दिक्कत, पेट के निचले हिस्से में दर्द, थकान, जल्दी-जल्दी डकार आना और खाना खाने के बाद पेट बहुत ज़्यादा भरा हुआ महसूस होना आदि शामिल होता है। हर्निया के कारणों में मुख्यतः तेज़ी से खांसी आना, चोट लग जाना, कब्ज होने की वजह से होना, पेट पर ज़्यादा दबाव पड़ना, अंडकोश में हवा का भर जाना आदि शामिल होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको इस समस्या से राहत पाने के लिए कुछ घरेलू तरीकों के बारे में बताएंगे। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। कैमोमाइल को एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों के लिए जाना जाता है। यह हर्निया के लिए बहुत ही अच्छा प्राकृतिक उपाय होता है। हर्निया की समस्या से एसिडिटी और गैस काफ़ी बनने लग जाती है। इस स्थिति में कैमोमाइल की चाय के सेवन से काफ़ी आराम मिलता है। यह पाचन को ठीक करता है और एसिड बनने की प्रक्रिया को भी कम करता है। समस्या होने पर एक चम्मच सूखे कैमोमाइल को एक कप गर्म पानी में मिलाकर पाँच मिनट के लिए ढककर रख दीजिए। फिर इसमें अपने स्वाद अनुसार शहद मिला लें। इस चाय का सेवन दिन में चार बार ज़रूर कीजिए, इससे आपको फ़ायदा होगा। अदरक की जड़ पेट में गैस्ट्रिक एसिड हुए नुकसान से सुरक्षा प्रदान करती है। यह हर्निया से हुए दर्द में भी काम करती है। इसमें मौजूद एंटी इन्फ्लामेटरी गुणों के कारण यह अन्य चीज़ों की तरह ही प्रभावी होती है। आप इसका सेवन तरल रूप से भी कर सकते हैं या इस स्थिति में होने वाले दर्द और असुविधा को कम करने के लिए कच्ची अदरक भी खा सकते हैं।
कफ और खांसी में मुलैठी रामबाण की तरह काम करता है, लेकिन यह हर्निया के इलाज में भी बेहद ही कारगर माना जाता है। हर्निया पेट की परत और अणुओं को नुकसान पहुंचा सकता है, लेकिन मुलैठी की जड़ शरीर के इन हिस्सों के उपचार उत्तेजक के रूप में लंबे समय से जानी जाती है। मुलैठी की चाय सेवन करने से क्षतिग्रस्त ऊतकों को तेजी से ठीक किया जा सकता है और अपने एनाल्जेसिक गुणों के कारण यह दर्द और सूजन को भी दूर करती है। हर्निया की बीमारी में एलोवेरा का जूस भी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद माना जाता है, क्योंकि एलोवेरा का जूस हमारी आंत के इनर लाइनिंग को राहत पहुंचाता है, जिससे पेट में हो रहे दर्द को भी बहुत ज़्यादा राहत मिलती है। इसके लिए खाना खाने से लगभग आधे घंटे पहले दो चम्मच एलोवेरा का जूस ज़रूर पीजिए, इससे आपको लाभ मिलेगा। हर्निया रोग के लिए अजवाइन का रस भी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद माना जाता है। यह नुस्खा आंत्रवृद्धि के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। इसके लिए सबसे पहले अजवाइन का रस लगभग 20 बूंद निकाल लीजिए। अजवाइन के निकले हुए रस में 20 बूंद पुदीने का रस भी आप मिलाकर इसका सेवन कर सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।